इरान युद की टेंशन के बीच तुर्की के राश्वपती ने नेतनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंझर है यहां आप देख सकते हैं जैसे बं के धिमा को के साथ पेरूत की तसफीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पावफुल ग्रुप बन रहा है इस ग्रुप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुर्की नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुर्की के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अर्दुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वर्ड जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा अपिशन तस्वीरों में है तेहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साध लिया है क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से war tension कम करने का वादा भी किया है सौधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाड़ी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क सौधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वज़े ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ल्ड में फूट डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इसराइल मेजली मि झूझमे मिज न उन्चेलिक जूड़े अरासंदे यर आसंदे एर अदिए अजयर आदेटिए एलेगा है इसराइल जैसे जैसे ट्राप में फस्ता दिख रहा है उतना ही वार जोने उसे झाटके लगा है इसराइल की दर्टी धररा रही है इसराइल के आसमान में बारूध का बवंडर उठ रहा है कभी रॉकिट अटैक तो कभी ड्रोन से मिसाइले पहं रही है इसराइल के चप्पे चप्पे पर दुश्मनों के धमाके की च्छाप दिखाए देने लगी है लेबनान से लगी इसराइल के सरहदी शहरों में अब किसी को सलामत होने की गारेंटी नहीं है मैं इस वक्त इसराइल लेबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पर एक बजे एक साथ कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे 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 छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई अगर अगर हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले है जिसमें एक एहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया कि यहां की धार्मिक मानेता के मुताबिक उनको भी शांती नहीं और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान टूटा फूटा है यहां पर देखे यह यहां पर अपने प्यजनों को देखने आ रहे हैं और लोग यहां पर लगातार जो अटेक हुआ है रोकेट से उसको देखने आ रहे हैं। के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने आपरेशन का जिम्मा सौपा गया है। ब्राउन यूनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है। कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। अमेरिके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले, तोपों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल है। इसराइल के लडाकू जैट हों या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। 24,000 Hellfire मिसाइल, 2600-200 पाउंड GBU-39 छोटे बंब, 1800 M141 बंकर बस्टर बंब, 36,000 Night Vision डिवाइस, 200 Switch Blade ड्रोन, 100 से ज्यादा Skydio X ड्रोन और 75 Joint Light Tactical वेहिकल भी दिये हैं। इसराइल को Emergency Delivery के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ। इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं। इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसाइलों से हमले करके सभी को चौका दिया था। तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन हैं कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है। अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है। इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तयारी पूरी हो चुकी है। हमले को तयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइलें दाख कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसराइल में पिछले नौ दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं इधर इसराइल के रक्षा मंतरी यौफ गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उड़ गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यौफ गैलेंट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यौफ गैलेंट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल एरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले एरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुकसान पहुचाने के लिए हूँगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेल शेतर है इसके अलावा इसराइल एरान के परमानु ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उलादो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानु परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानु बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतन याहू ने 50 मिनट तक पून पर बाचचीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा भले ये क्यास लगाय जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबा नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियार में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके अटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे है अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कतित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिकिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे है भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का प्रिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंद्र सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और विग्यानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुन्दर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सॉनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का ये डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जर्द देगे इसराइल डिफेंस पोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉफ कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित्थ किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उटता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तबह कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडीलीस्ट में सूपर पावर बन जाएगा